राधे राधे फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक ही होंगे। तो फ्रेंड्स देखिए छोटे छोटे से ये टुकड़े मेरे पास पड़े हुए थे जिनका मैं इस्तेमाल आज कर रही हूँ। और बहुत ही आ, कहते हैं टू इन वन, लेकिन ये टू इन वन नहीं, ऑल इन वन आइटम मैं बनाने वाली हूँ। यहाँ पे देखिए एक मैंने लाइनिंग पीस लिया है सेम साइज़ का, इसको अलग रख देती हूँ। तो इनके मैं आपको मेज़रमेंट भी बता देती हूँ। इनमें मेरे पास जो थी बहुत ज़्यादा थिक वाला एकदम राइस बैग की तरह का जो shopping bag आता है वो मैंने लगाया है। और आप चाहें तो फोम सीट वगैरह मतलब कुछ भी आप लगा सकते हैं। तो ये देखिए इसके मेज़रमेंट है ten point five by twelve point five inch. तो इसका मतलब है इसकी चौड़ाई जो है वो है टेन पॉइंट फाइव और इसकी जो लंबाई है यानी हाइट है वो है ट्वेल्व पॉइंट फाइव। तो इस तरीके से दो पीस में मैंने यहाँ पे shopping bag लगा लिया है अंदर की साइड, फोम सीट की जगह, रबर सीट की जगह या राइस बैग की जगह जो भी आप लेना चाहते हो वो आप ले सकते हो। अब देखिए थ्री इंच मैंने डाउन किया है ऊपर की साइड से, ये देखिए, और इस पर थ्री इंच जो डाउन किया है दोनों साइड मार्क किया है, इस मार्क को सीधा कर लेंगे। ये कर लिया है। तो अब यहाँ से इस मार्क पे से हम कट करेंगे। आप चाहें तो बीच में भी क्विल्ट कर सकते हैं, आप बीच में भी सिलाई लगा सकते हैं। मैंने नहीं लगाई है, मुझे ज़रूरत महसूस नहीं हुई तो मैंने नहीं लगाई। आप चाहें तो लगा सकते हैं। सेम साइज़ की जिप ले लीजिए, मेरे पास ये थोड़ी छोटी थी तो मैंने दोनों साइड से इसको कपड़ा लगा के फिनिश कर लिया है। आप चाहें तो बिल्कुल सेम साइज़ की ले सकते हैं, यानी टेन पॉइंट फाइव इंच की जिप यहाँ से ले सकते हैं आप। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से अब आपको जिप को अटैच करना है सिलाई लगा के, अंदर की साइड सीधी साइड आपको लेनी है जिप की, और इस तरीके से फोल्ड करते हुए अब ऊपर से प्रेस स्टिच कर देनी है। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत ही अच्छे अच्छे आइटम जो कि बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाले हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट आपके बन के तैयार हो जाते हैं, वो मैं आपको बताने वाली हूँ। बहुत ही अब देखिए आपको इसमें कुछ करना नहीं है, आपका ये भी फ्री ऑफ कॉस्ट बन के तैयार हो जाएगा। सिर्फ आपको जिप जिप भी आपके पास क्या होता है, बहुत सारे जैसे साड़ी कवर इकट्ठे हो जाते हैं, कुछ चीज़ें होती हैं तो वो ख़राब हो जाते हैं, तो उनमें से आप पुरानी जिप को निकाल सकते हैं, उनका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर आप उनका इस्तेमाल करेंगे तो आपका बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट ये रेडी हो जाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने जिप को देखिए अटैच कर लिया है दोनों साइड से। अब सेम साइज़ का जो मैंने लाइनिंग पीस लिया था यानी 10.5 बाई 12.5 का, उसको हम लेंगे और इसके नीचे रख के चारों तरफ से इसको अटैच कर लेंगे, यानी इस पर चारों तरफ से देखिए इस तरीके से रखते हुए अब यहाँ से चारों तरफ से सिलाई लगा लेंगे।
तो ये देखिए अटैच कर लिया है मैंने। तो ये हमारी एक पॉकेट रेडी हो गई है। आप चाहें तो बस इसको सिंगल पॉकेट का भी रख सकते हैं, बिना चैन के भी बना सकते हैं। जहाँ मैं चैन लगा रही हूँ, आप बिना चैन के मतलब चैन ना लगाएँ, सिर्फ आप सिंगल पॉकेट का रख सकते हैं। सिंगल पॉकेट का भी इतना ज़्यादा यूज़फुल होता है, इसको लेडीज़ जेंट्स वगैरह मतलब कोई भी यूज़ कर सकता है। तो ये देखिए सेंटर लेते हुए सेंटर से ढाई इंच मैंने एक साइड मार्क किया है और ढाई इंच पे एक साइड मार्क किया है। और इस तरीके से ये स्ट्रैप भी मेरी उसी shopping bag की थी, बहुत ज़्यादा मजबूत स्ट्रैप है, आप चाहें तो कपड़े की भी बना सकते हैं। और ये मैंने 22 इंच लंबाई की ली है। तो ये देखिए इस तरीके से आप चाहें तो कपड़े के साथ की भी लगा सकते हैं या फिर आपकी रेडीमेड जो स्ट्रैप आती है वो भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ से वन एंड हाफ इंच मैंने नीचे की साइड इसको डाउन कर दिया है, क्योंकि जो ये स्ट्रैप है ये तनी है, ये मैं नीचे लगाने वाली हूँ। थोड़ा सा स्क्वायर में सिलाई कर लीजिए इसको। तो ये देखिए इस तरीके से अटैच कर लिया है। अब दूसरे पीस में भी इसी तरीके से मैंने अटैच की हुई है। और ये उसी shopping bag में मेरी जो है साइड में जो आपकी रेडीमेड पट्टी आती है वो लगी हुई थी। आप चाहें तो कोई और भी आपके पास कपड़ा पड़ा हो कंट्रास्ट कलर में वो यूज़ कर सकते हैं, आप वो पट्टी यहाँ पे लगा सकते हैं। तो मैं आ, वही वाली जो रेडीमेड पट्टी आती है आ, मतलब ये मेरे shopping bag में ही लगी हुई थी, वो मैंने उधेड़ी है, तो वो मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि वो shopping bag जो है ना देखने में भी अच्छे नहीं लगते हैं और यहाँ पे हम यूज़ कर रहे हैं, इनको बना रहे हैं, तो ये बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है, बहुत ही ज़्यादा देखने में भी अच्छा लगता है। कहीं जाओगे तो बहुत ही आ, मतलब सो भी अच्छी बनती है, इमेज आपकी अच्छी बनती है। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से हम दूसरे पीस में भी अटैच कर लेंगे, इसी तरीके से इसको रखेंगे स्ट्रैप को और अटैच कर लेंगे। तो देखिए इसका थोड़ा सा लुक अलग आ गया है। अब हम इसका लुक और भी बहुत ज़्यादा चेंज करेंगे। तो इसके लिए देखिए सबसे पहले हमें इसका जो है बेस बनाना है। तो बेस के लिए हमने पट्टी ली है, चार इंच की इसकी चौड़ाई है और जो लंबाई है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ से थर्टी सिक्स इंच की मैंने इसकी लंबाई ली है। मैंने थोड़ा एक्स्ट्रा ही लिया, आपको तीन साइड की लेनी है, दो साइड लंबाई में और एक साइड चौड़ाई में। तो आ, आपको जो है तीन साइड की मेज़रमेंट ले लेनी है, जिन तीन साइड हम इसको अटैच करेंगे और उसके अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो किसी का कम या ज़्यादा हो जाता है, उसके लिए मैंने थोड़ा एक्स्ट्रा ही ली है। अब देखिए यहाँ से इस तरीके से हम अटैच कर लेंगे। अगर आप किसी और कपड़े की पाइपिंग लगाना चाहते हैं तो साथ-साथ आप पाइपिंग भी अटैच कर सकते हैं। वो भी मैंने तरीका आपको पहले अगले पहले दो वीडियो में बताया हुआ है कि पाइपिंग को साथ-साथ अटैच कैसे करना है। तो इस तरीके से भी आप अटैच कर सकते हैं, वो वीडियो आप जाके देख सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हम तीनों साइड से इसको अटैच कर लेंगे।
और देखिए ये हमारा एक्स्ट्रा बच गया, मैंने आपको पहले ही बताया था, मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा लिया है तो वो एक्स्ट्रा बच गया, उसको बाद में हम कट करेंगे। अब हम दूसरे पीस को इसी तरीके से अटैच कर लेंगे। ये देखिए सेम इसी तरीके से बिल्कुल सिलाई करके आपको अटैच कर लेना है। आपका देखिए अंदर की साइड कोई भी रफ एंड पार्ट नहीं रहेगा और बाहर से हम पाइपिंग से सब कुछ क्लियर कर लेंगे। बाहर से भी कोई भी रफ एंड नहीं रहेगा, बल्कि और ज़्यादा अट्रैक्टिव ये लगने वाला है क्योंकि कंट्रास्ट कलर हम यूज़ करने वाले हैं। बहुत ही ज़्यादा जो इसका डिज़ाइन है वो भी बहुत ज़्यादा खिल के उभर के आने वाला है। तो आप पूरी वीडियो को ज़रूर देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। step by step मैं आपको एक एक चीज़ यहाँ पे बता रही हूँ, आप सभी चीज़ें यहाँ से देख के आसानी से कर सकते हैं। बहुत ही इजीली आप गारंटी लेती हूँ कि ये bag आप देखते ही ट्राई ज़रूर करेंगे, ज़रूर बनाएँगे, क्योंकि ये आपका ऑल इन वन है, कोई भी यूज़ कर सकता है, बच्चे, बड़े, लेडीज, जेंट्स, गर्ल्स, बॉयज़ सब इसको यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से जो एक्स्ट्रा था वो हमने कट कर लिया है। अब देखिए सेम वही मैं आपको बता रही हूँ कि मेरे shopping bag में से निकली थी और इस तरीके से यहाँ से या तो आप फोल्ड करके प्रेस कर लीजिए या फिर आप ऐसे ही रख सकते हैं सेंटर से इस तरीके से रखते हुए। देखिए इस तरीके से रखा मैंने और इस तरीके से तीनों साइड यहाँ पे हमें पाइपिंग अटैच कर लेनी है इसके। ये देखिए सेम तरीके से आपको ऊपर की साइड भी पाइपिंग अटैच कर लेनी है। मैं आपको एक साइड पाइपिंग अटैच करके दिखा रही हूँ यहाँ पे तीन साइड वाली, तीन साइड की तरफ, तो यानी कि एक पार्ट में, और बाकी का आपको खुद आप पाइपिंग अटैच कर ही सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे देखिए मैं दिखा ही रही हूँ आपको कि पाइपिंग को आपको कैसे अटैच करना है। तो देखिए इस तरीके से रखते हुए आपको यहाँ से कॉर्नर को ऐसे फोल्ड करते हुए ये देखिए इस तरीके से पाइपिंग को अटैच करते हुए जाना है। तो ये पाइपिंग आपकी बहुत ही इजीली लग के तैयार हो जाती है एक ही सिलाई में। अगर आप किसी फैब्रिक से पाइपिंग अटैच करते हो किसी फैब्रिक की, तो आपको दो बार सिलाई लगानी पड़ती है। एक बार पाइपिंग को एक साइड से अटैच करेंगे और दूसरी साइड से टर्न करते हुए उसको फोल्ड करते हुए तब उस पर सिलाई लगानी होती है। तो फ्रेंड्स देखिए बहुत ही आसानी से ये bag आपका रेडी हो जाएगा, कहीं भी आपको ये एक्स्ट्रा कट नहीं लगाना है और आपका सिर्फ ये तीन पीस आपको लेने हैं और बहुत ही आसानी से आपका bag रेडी हो जाएगा। छोटे-छोटे कपड़े के टुकड़े भी अगर आपके पास पड़े हैं, ज़रूरी नहीं है आपके पास सेम ही हो, आप प्रिंटेड भी ले सकते हैं, प्लेन भी ले सकते हैं, या फिर एक पार्ट कोई और आप बीच में जो बेस का है वो अलग से भी लगा सकते हैं। तो इसी तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए सभी तरह यहाँ पे मैंने सभी साइड्स में पाइपिंग से फिनिश कर लिया है अच्छे से पाइपिंग लगा के।
अब एक जो मेन पॉकेट है उस पर हम जिप लगा रहे हैं। आप चाहे तो उसको बिना जिप के भी छोड़ सकते हैं, खुला छोड़ सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने 14 इंच की जिप ली है। आप इस तरीके से दोनों साइड से जिप को फिनिश कर लीजिए और इस तरीके से लगा लीजिए ऐसे रखते हुए। ये देखिए इस तरीके से रखते हुए दोनों साइड थोड़ा थोड़ा जिप का पार्ट छोड़ दीजिए जहाँ से आपने कपड़ा लगा के फिनिश किया है। तो मैं आपको दिखा देती हूँ कि कैसे आपको करना है। तो देखिए जिप को लीजिए, इस तरीके से खोल लीजिए जिप को और इस तरीके से रख लीजिए। ये देखिए अब इस तरीके से मैं आपको दिखाती हूँ। जो पाइपिंग आपने लगाई हुई है, पाइपिंग का जो स्टार्टिंग वाला यानी किनारा है, उस किनारे से लेके आपको किनारे किनारे पर चलानी है यहाँ से मशीन को, और जिप को इस तरीके से रखनी है। थोड़ा सा आपका एकदम ओवरलैप नहीं होना चाहिए जिप का पार्ट, ये देखिए। और इस तरीके से सिलाई लगा के बिल्कुल इसको फिनिश कर लीजिए। दोनों साइड से इसी तरीके से लगा लेनी है आपको। अब दूसरी साइड भी आपको लगानी है तो दूसरी साइड भी इसी तरीके से लेंगे। जिप को एक साइड से बिल्कुल खोल लेंगे, देखिए इस तरीके से। और यहाँ पे ये देखिए इसको भी इसी तरीके से रखना है यहाँ पे भी। तो ध्यान ये रखना है आपका दूसरे वाला जो पार्ट है, दूसरी साइड वाला हिस्सा आपका वो आ, सिलाई में ना आए। देखते हुए बहुत आराम से धीरे धीरे आपको सिलाई करनी है ताकि जो दूसरा पार्ट है वो सिलाई में ना आए। अब देखिए ये जो आ, मेरा bag है इसकी थिकनेस भी बहुत अच्छी है, क्योंकि जो shopping bag मैंने इसके अंदर लगाया है वो बहुत ज़्यादा थिक था, तो इसके लिए इसलिए इसकी जो है थिकनेस है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। अगर आप थिकनेस देना चाहते हो इस तरह के shopping bag भी यूज़ कर सकते हो, या फिर आप जो है रबर सीट का भी यूज़ कर सकते हो। राइस बैग जो बहुत ज़्यादा थिक वाले होते हैं उनका भी यूज़ कर सकते हैं आप। तो देखिए इस तरीके से ये bag हमारा रेडी हो गया, रेडी टू यूज़ है। और आप देख ही सकते हैं बहुत ही ज़्यादा सुंदर ये bag बना है। मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है, मेरे फादर को भी बहुत ज़्यादा पसंद आया है। और देखते हैं ये किसके पास जाता है, मेरे फादर इन लॉ के पास जाता है या फिर आ, कोई इसको ख़रीदता है, क्योंकि मैंने अभी अभी बनाया है, अभी मैंने ये किसी को दिखाया भी नहीं है। ये देखिए इसकी ये पॉकेट भी काफ़ी बड़ी पॉकेट है और मेन पॉकेट तो आप देख ही सकते हैं, इसका बेस भी देखिए काफ़ी अच्छा है। और इनको बैंक वगैरह में जाते हैं पासबुक वगैरह रखने के लिए, मतलब किसी भी काम के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। शॉपिंग करने के लिए जा रहे हैं तो एज ए shopping bag भी इसका यूज़ कर सकते हैं। अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह आप बहुत ही अच्छे से इसमें ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये bag कैसा लगा, ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। कहाँ से आप मेरी वीडियो देख रहे हैं ये भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
जो भी मुझे कमेंट्स कर रहा है, पिछली वीडियो पर कमेंट्स करने वालों का बहुत बहुत थैंक यू, बहुत दिल से शुक्रिया, क्योंकि आपका एक कमेंट ना मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है नेक्स्ट वीडियो डालने के लिए। अगर किसी की कोई भी फरमाइश है तो आप कमेंट्स में वो भी मुझे बता सकते हैं, तो मैं कोशिश करूँगी वो भी आपको बहुत ही अच्छे से समझाने की, बताने की। और ये देखिए फ्रेंड्स, तो आप मुझे ये ज़रूर बताइए अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में अगले आइडिया के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिएगा। जय माता दी, जय भारत।